तर ऍष्बूर्ण बूंग और यू आज का टॉपिक है शोशल स्ट्राटिफिकेशन सोशल स्ट्राटिफिकेशन को रही हम हमेसा ही दिखाते है यह कि सोसल स्ट्राटिफिकेशन का मतलब होता है स्वशल माने her इस स्टरी में एक समाज में जितने स्टों को समाज करते हैं यह समाज को सब्सक्राइ़ ज82 समुजर करते हैं तो उसे हम कहते हैं सुशल इसका मेनिश समझाते हैं, Social Stratification Reverse to the Society Division of a Population Distance यानि जो Society होती है, उसको कई तरीकों से Divide किया जा सकता है, जैसे Population को अगर हम Divide करें, Groups में Divide कर सकते हैं, उसके Factors को अगर हम देखें तो बहुत सारे Factors हैं, जैसे Wealth है, Income है, Occupations है, Education है, and Social Status है Social Status है, इसलिए जब भी हम किसी भी व्यक्ति को, चाहे फिर वो Age के Factors से नापे हैं, चाहे हम धन के Factors से नापे हैं, चाहे हम Property के Factors से नापे हैं, तो हम हमेशा ही कह सकते हैं कि उसको हम बोलते है Social Stratification Social Stratification को समझने के लिए सबसे अच्छा तरीका होता है कि उसके Basis को हम समझें, तो हम इस तरीकी से समाज को दो भाबों में इवाइट कर सकते हैं, यानि समाज के Statification को समझने के लिए, इस तर को समझने के लिए हम दो तरीके अपनाते हैं, एक जो कि हम कहते हैं, Biological Basis Biological Basis का मतलब होता है Javiki, Javiki का मतलब जो Natural चीज़े हैं, जिनको हम कभी भी Change नहीं कर सकते, लेकिन उसके अधार पे हम Judge कर सकते हैं, जिसके किसी भी समाज में हम जाते हैं, किसी भी परिवार में हम जाते हैं, तो हमेंसे हम देखते हैं, कि लोग हमें मिलते हैं Male, Female, लेकिन सबसे पहले आती है उनकी Age, Age का मतलब उनकी I.U. जैसे Senior और Junior, यहां पे भी Stratification है, एक को हम बहुत ज़दा Respect देते हैं, और दूसरे को हम Normal यानि General काटेगरी में रखते हैं, दूसरा पोर्सन आता है Birth, Birth का मतलब होता है कि अगर किसी वेक्ती का Gender Male या Female है, तो हम उसको कभी भी Judge नहीं कर सकते हैं, लेकिन Society अगर Based है, तो हम यहां पे भी देखते हैं, कि मैन को या Patriarchal Society में जब डिवाइट किया जाता है तो वहां पे भी Birth का Ratio होता है अगर Male Product है, तो हम उसको Man Dominant Country में उसको Power ज़ादा देते हैं Female Dominant Country है, तो हम उस Female को ज़ादा पावर देते हैं, उसके बाद आता है Race, Race का मतलब होता है प्रजाती, यानि गोरा, काला, मोटा, पतला, सुन्दर, बतसूरत, तीसरे चौथे चीज़ जो आती है Physical या Mental Ability कोई बच्चा पैदाइसी बहुत अच्छा हो जाता है उसका Grow Up बहुत अच्छा हो जाता है कुछ बच्चे का Physical तो अच्छा नहीं होता मगर उसका जो Mental Ability है वो बहुत अच्छी हो जाती है इसका मतलब यह है कि वो बच्चा बहुत जल्दी चीज़ों को Learn कर लेता है बहुत जादा ना पढ़ने के बाउजूर उसको बहुत जल्दी जिदी समझ में आ जाती है तो यहाँ पे जो Basic Concept हम निकालते हैं वो होता है biological base जिसमें हम Point रखते है Age, Birth, Race and Physical या Mental Ability दूसरे जो समाजिक इस तरह आता है उसमें जो हम बताते हैं उसमें यह कहते हैं कि Social Cultural Basis Social Cultural Basis का मतलब यह होता है कि हर कोई बच्चा हमेशा ही पैदाइसी अमीर नहीं होता हमेशा ही पैदाइसी गरीब नहीं होता वहाँ पे क्या Effect करता है Effect करता है हमारी प्रॉपर्टी कि हमारी पास अगर हम राजा के बेटे हैं तो हम राजा बनेंगे ऐसा जरूरी नहीं है लेकिन लोग हमको जज इसी तरीके से करते हैं जिसको हम कहते हैं Social Culture Basis Number 1 इसमें आता है प्रॉपर्टी Number 2 आता है Occupation आज भी समाज में अगर हम देखें स्ट्राटिफिकेशन को तो कुछ ऐसे वेफसा हैं For example अगर हम past to present बें convert करें तो government and private job जो occupation, government को importance दी जाती है वो private को importance नहीं दी जाती भले है उनकी income बहुत अच्छी के होना हो भले है उनकी position बहुत अच्छी के होना हो क्या है कि अगर हम इसको देखें तो यह हमारे समाज में आज भी बरकरार है बरकरार कैसे है? चार factor के द्वारा नमबर वन जब primitive society से लेकर कि अगर हम modern society को convert करते हैं तो चार forms मिलते हैं नमबर वन आता है slavery slavery जो होती है उसको हम कहते हैं दास दास का मतलब होता है base of economic conditions यानि वो economic में base होता है अगर किसी के पास बहुत अच्छा पैसा है तो हम किसी को भी बुलाम रख सकते हैं बात कर सकते हैं, दासर तो बना सकते हैं तो इसको हम कहते हैं in the slavery every slab has the master यानि जो भी एक slab है उसके उपर एक काम जो करने वाला वेक्ती है वो होता है master यानि अगर हम देखे मजदूरों का group तो उनमें भी एक leader होता है जो leader होता है उसको हम higher position देते हैं और जो leader नहीं होता है उसके under में जो काम करते हैं उसको हम कहते है slavery group या फिर slabs point number two अगर हम देखे तो उसे हम कहते है state state का मतलब होता है यह middle Europe से आया condition इसमें क्या था कि stratification which gave much emphasis of birth as well as wealth and professions इसका मतलब होता है कि middle Europe ने जबाया तो वहाँ पे तीन category देखने को मिली सबसे पहले जो category देखने को मिली वह थी birth दूसी जो category देखने को मिली वह थी wealth और टीसी जो category देखने को मिली वह थी positions इसके बाद आता है आपका main point जिसको हम कहते है caste आज भी society में heritage indogamous है यानि कितना भी हम society में changing कर लें लेकिन आज भी हमारे अंदर किसी के नाम से ज़्यादा उसके सर्नेम को जानने की इच्छा होती है उसका मतलब होता है heritage indogamous इसको कहते हैं हम caste और caste में आज भी हमारी समाज में कैसा सिस्टम है ascribed यानि बिला हुआ कोई वेक्ति है अगर बजपन से ही ब्रामण, छत्री, वैस और सूध्र है तो आज भी important सबसे दा किसकी है ब्रामण की ना कि सूध्री आज भी अगर हम professions को देखे तो ब्रामण का जो काम है पूजा पाट का उनको हम superiority देते हैं और उनको हम superiority नहीं देते next और last point जो आता है in a modern society class class is the stratification of basis और class is dominant in modern society यानि अगर हम society को similarity के रूप में ले करके जाएं अगर हम equality के रूप में ले करके जाएं तो हम पाते हैं कि आज achievement की दुनिया है यानि ascribe को हम प्रमोट नहीं करते हैं हम बात करते हैं achievement की तो achievement में अगर हम बात करें जो कि हमने पहले भी आप से कहा था कि age, birth, race और mental, physical को छोड़ करके अगर हम बात करते हैं इसके classic application की तो हम बात चाहेंगे position पर person की position depend करती है where it gets achievement पर यानि male और female कोई भी हूँ istriya purus कोई भी हूँ ameer या garib कोई भी हूँ achievement करें और अपने classment को judge कर ले तो इसको हम क्याते है class ये एक open system है society का और ये एक close system है आज भी modern society में दो ही श्ट्वटा देखने को मिलते हैं पहला आता है caste और दूसरा आता है class caste है ascribe system और class है achievement system